आवाज़ की दुनिया के चाहने वाले सभी दोस्तों का स्टडी विद फौजी फैमिली में मैं कमांडो आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो इससे पहले दोस्तों आपको मैं ये वीडियो प्रारंभ करूं उससे पहले आप सबसे निवेदन है कि आप दोस्तों अगर कोई भी वीडियो आपको पसंद आता है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें दोस्तों। और साथ ही दोस्तों अगर हो सके आपको अच्छा लगता है कोई भी जानकारी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि दोस्तों आने वाले समय में जो भी महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री से संबंधित जो वीडियो बनाए जा रहे हैं दोस्तों ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित तभी होंगे जब दोस्तों इनका आप सदुपयोग करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी चल रही है आधुनिक भारत का इतिहास से संबंधित एक महत्वपूर्ण सीरीज, लेकिन इससे पहले हमने दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित जो महत्वपूर्ण सीरीज है उसको कवर कर लिया है। यानी दोस्तों अगर उस सीरीज को आप पूरा सीक्वेंस वाइज देखेंगे एक नंबर वीडियो से लेकर 69 वीडियोस तक, तो दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और उसी के साथ दोस्तों अब आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी जा रही है इसमें भी दोस्तों आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर टेन, यानी दोस्तों दसवां अध्याय इसमें पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों। इससे पहले नौ भाग कवर हो चुके हैं, उन नौ भागों को दोस्तों आप रिवीजन करते रहिए। साथ ही दोस्तों जो नोट्स बनाए उनको भी समय समय पर रिवीजन करते रहिए, क्योंकि दोस्तों आखिरकार जो एग्जाम में सफलता है वो प्राप्त करने के लिए आपको कठोर मेहनत करनी होगी। मेहनत से बढ़कर दोस्तों कुछ भी नहीं होता है, और जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे दोस्तों सफलता आपको प्राप्त करना कितना मुश्किल है आप सबको पता होना चाहिए। कंपटीशन का दौर है और इसमें दोस्तों सफलता प्राप्त करना काफ़ी मुश्किल है। इसके लिए आपको कठोर मेहनत की आवश्यकता है। सफलता प्राप्त करने का दोस्तों एक ही विकल्प है, वो है मेहनत, कठोर मेहनत। और इसके लिए दोस्तों कोई भी शॉर्टकट नहीं होता है। तो आइए दोस्तों अब आते हैं काम की बात पे। तो यहाँ पर दोस्तों आज हम अध्याय नंबर 10 पढ़ने वाले हैं, यानी चैप्टर टेंथ के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जिसके अंदर दोस्तों सामाजिक धार्मिक पुनर्जागरण से संबंधित जानकारी आज लेने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। अब दोस्तों आपके माइंड में एक चीज़ अवश्य आई होगी कि चैप्टर नंबर जो टेंथ है या दसवां जो अध्याय है इसमें क्या क्या पढ़ना है हमें, या फिर इसमें पढ़ने के बाद में हमारे कौन कौन से टॉपिक क्लियर होने वाले वो दोस्तों हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपका सामाजिक धार्मिक पुनर्जागरण से संबंधित ये टॉपिक है और इसमें दोस्तों हम क्या क्या कवर करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों राजा राम मोहन राय, इन्होंने ब्रह्म समाज की और यहाँ ब्रह्म समाज की स्थापना से लेकर दोस्तों इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको होनी चाहिए एग्जाम की दृष्टि से वो आपको यहाँ पर दी जाएगी। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर प्रार्थना समाज के बारे में और देव समाज है, आर्य समाज है, यंग बंगाल आंदोलन के बारे में, रामकृष्ण मिशन, मतलब इस तरह से जितने भी टॉपिक दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं सब टॉपिक आपके कवर किए जाएंगे। लेकिन शर्त ये है दोस्तों, आपको नोटबुक के साथ में बैठना है। अगर आप पढ़ना चाहते हो और सफलता प्राप्त करना चाहते हो तो दोस्तों कोई विकल्प नहीं है। आप दोस्तों अगर मैं कह रहा हूँ नोट कर लीजिए, लेकिन नोट नहीं कर रहे हैं, आपको याद है, रिवीजन कर रहे हैं, तब कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर याद नहीं है, रियल में आपकी क्या कंडीशन है वो आपको पता है दोस्तों। इंसान पूरी दुनिया के साथ में धोखा कर सकता है, धोखा दे सकता है, लेकिन अपने आप को कभी धोखा नहीं दे सकता। क्यों नहीं दे सकता? अब दोस्तों जैसे मान लो मैंने बोल दिया कि ये आप टॉपिक है वो नोट कर लीजिए, आपने मान लीजिए नोट नहीं किया और उसी टॉपिक से क्वेश्चन आ गया, तो वो दोस्तों आप अपने साथ ही धोखा कर रहे हो। और वो दोस्तों धोखा कब कितना बड़ा होता है वो तो दोस्तों आपको पता है। कुछ ऐसे स्टूडेंट है जो जीरो पॉइंट कुछ मार्क्स हैं जब रह जाते हैं फाइनल लिस्ट में, उनका सिलेक्शन नहीं होता है, तो कितना दुख होता है। तो उस दुख को सहन करने से पहले दोस्तों आप तैयारी ऐसी कीजिए कि आपको इस तरह की परेशानियों से गुजरना ही ना पड़े। तो यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में हम देखेंगे रामकृष्ण मिशन के बारे में, थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, अलीगढ़ आंदोलन के बारे में, देवबंद आंदोलन के बारे में और अहमदिया आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। अब दोस्तों आपने देख लिया कि सामाजिक धार्मिक पुनर्जागरण में हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं और इन्हीं टॉपिकों से संबंधित दोस्तों क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं सामाजिक धार्मिक पुनर्जागरण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे राजा राम मोहन राय। अब इन्होंने दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना या फिर दोस्तों इन्हें ब्रह्म समाज के संस्थापक माने जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब इससे संबंधित क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है वो यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर है दोस्तों राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है। अब दोस्तों क्वेश्चन अभी कुछ समय पहले मैं देख रहा था, एक एग्जाम का जो क्वेश्चन पेपर था उसमें आया था कि ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे या फिर पुनर्जागरण किसे माना जाता है। तो इस तरह से दोस्तों क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है कि भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे माना जाता है। तो अब दोस्तों आपका राइट आंसर होना चाहिए राजा राम मोहन राय, यानी इससे संबंधित क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर आप छायाचित्र भी देख लीजिए राजा राम मोहन राय का, ताकि आपको याद करने में आसानी हो। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इनका जन्म 22 मई 1772 के अंदर दोस्तों हुगली जिले के में स्थित एक नगर है जिसका नाम है राधा नगर, वहाँ पर इनका जन्म होता है। और इनको दोस्तों काफ़ी अनेक भाषाओं में बहुत अच्छा नॉलेज था, बहुत अच्छा ज्ञान था। इसलिए दोस्तों अब देख लेते हैं कौन-कौन सी भाषाओं के बारे में इनको ज्ञान था। तो यहाँ पर है दोस्तों कि वे अरबी, अंग्रेजी, ग्रीक, उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे फ्रेंच, जर्मन, और फारसी, संस्कृत और लैटिन तथा हिब्रू भाषा के ज्ञाता थे। यानी दोस्तों इतनी भाषाओं का इनको नॉलेज था। लेकिन दोस्तों वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो कंडीशन ऐसी हो रखी है कि कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पर दोस्तों हिंदी का इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर दोस्तों हमारी जो हिंदी भाषा है उससे संबंधित भी जानकारी नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप राजा राम मोहन राय के बारे में देखेंगे तो इनको कितनी भाषाओं के बारे में नॉलेज था या फिर इनको ज्ञान था, तो इससे संबंधित भी दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद में दोस्तों आपका 1809 में इन्हें एकेश्वरवादियों के उपहार नामक एक पुत्र पुस्तक लिखी थी। यानी दोस्तों एकेश्वरवादियों को उपहार नामक पुस्तक है वो किसने लिखी थी? राजा राम मोहन राय ने लिखी थी। कब लिखी थी दोस्तों? 1809 में। इससे संबंधित भी आपका क्वेश्चन है दोस्तों, गलत नहीं होना चाहिए। तो अब दोस्तों राजा राम मोहन राय से संबंधित है कि 1820 ईस्वी में दोस्तों प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस की रचना इन्होंने की थी। अब दोस्तों इससे संबंधित भी क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आपका गलत नहीं होना चाहिए कि प्रीसेप्ट्स की जो रचना है वो किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। 1814 के अंदर दोस्तों इन्होंने क्या किया, आत्मीय सभा का, और उसके बाद में दोस्तों 1816 में वेदांत सोसाइटी और डेविड हेर की सहायता से कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये है डेविड हेर, इनकी मदद से या फिर दोस्तों इनकी सहायता से इन्होंने क्या किया, कलकत्ता में एक हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। और उसके बाद में दोस्तों इन्होंने बंगला भाषा में साम्यवाद कौमुदी, ये दोस्तों जो साम्यवाद कौमुदी है इनको क्या किया दोस्तों लिखा था। और उसके बाद में फारसी भाषा में इन्होंने क्या किया था, मिरातुल नामक एक अखबार का प्रकाशन किया था। अब दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। और उसके बाद में दोस्तों 20 अगस्त 1828 में इन्होंने क्या किया, ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अब दोस्तों क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जा सकता है, नंबर एक है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, राजा राम मोहन राय ने की थी। ये आपका राइट आंसर होना चाहिए। कब की थी, तब दोस्तों आपको याद रखना है 20 अगस्त 1828 के अंदर। तो ये दोस्तों राजा राम मोहन राय और ब्रह्म समाज के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे इससे संबंधित और क्वेश्चन किस किस टाइप से पूछा जा सकता है। यहाँ पर है दोस्तों मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने इन्हें राजा की उपाधि दी थी। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जा सकता है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी। अब दोस्तों इसका राइट आंसर आप बता सकते हो यहाँ पर मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने इनको राजा की उपाधि दी थी। और अपने दूत के रूप में तत्कालिक या फिर दोस्तों तत्कालिक जो ब्रिटिश सम्राट है विलियम्स चतुर्थ के दरबार में इनको भेजा था। किन्हें भेजा था? राजा राम मोहन राय को। और किसके द्वारा भेजा गया था दोस्तों? ये मुगल सम्राट जो अकबर द्वितीय है इनके द्वारा भेजा गया था। वहीं पर दोस्तों इन्होंने क्या किया, ब्रिस्टल में 27 सितंबर 1833 में इनकी मृत्यु हो जाती है। राजा राम मोहन राय की जो मृत्यु है दोस्तों कहाँ हो जाती है? ब्रिस्टल के अंदर। और वो कब होती है दोस्तों, आपको ये भी डेट अपनी जो नोटबुक है उसमें नोट कर लेनी चाहिए, ताकि दोस्तों किसी भी प्रकार से अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों इनकी मृत्यु के बाद में देवेंद्र नाथ टैगोर ने ब्रह्म समाज की गतिविधियों को जारी रखा। यानी दोस्तों इनकी मृत्यु होने के बाद में भी ब्रह्म समाज की जो गतिविधियां हैं इनको जारी किसने रखा? देवेंद्र नाथ टैगोर ने। तो इससे संबंधित भी क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि अठारह सौ उनचालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। 1865 में ब्रह्म समाज का विभाजन हो जाता है। अब दोस्तों राजा राम मोहन राय की मृत्यु के बाद में क्या होता है, 1865 में ब्रह्म समाज का विभाजन हो जाता है। आदि ब्रह्म समाज जिसके प्रमुख कौन थे? देवेंद्र नाथ थे। और उसके बाद में एक है आपके केशव चंद्र सेन, इनके नेतृत्व में ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया बना। यानी दोस्तों ब्रह्म समाज है वो मोटे मोटे रूप में अगर देखा जाए तो दो भागों में बंट गया। जैसा कि दोस्तों भारत और पाकिस्तान जैसे बटा था उसी प्रकार ये भी अलग अलग दो भागों में बढ़ जाता है। तो इससे संबंधित भी दोस्तों आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। जो भी नोट करते हो दोस्तों साथ साथ आप रिवीजन भी करते रहिए। उसके बाद में अब दोस्तों हम प्रार्थना समाज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं, क्योंकि दोस्तों प्रार्थना समाज से संबंधित भी क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर है दोस्तों केशव चंद्र सेन से प्रभावित होकर महाराष्ट्र में महादेव गोविंद रानाडे, ये जो महादेव गोविंद रानाडे है दोस्तों इन्होंने क्या किया, आत्मा राम जो पांडुरंग है इनके साथ में मिलकर इन्होंने क्या किया, अठारह सौ सड़सठ में प्रार्थना समाज की स्थापना की। यानी दोस्तों ये जो आत्मा राम पांडुरंग है इन्होंने प्रभावित हुआ, ये प्रभावित किससे हुए थे? केशव चंद्र सेन से प्रभावित हुए। और महाराष्ट्र में दोस्तों इन्होंने क्या किया, प्रार्थना समाज की स्थापना की। अब दोस्तों रानाडे को पश्चिम भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है। अब दोस्तों क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है, तब दोस्तों आपका राइट आंसर ये होना चाहिए। और दोस्तों जब तक आप नोट नहीं करेंगे तब तक दोस्तों एग्जाम में आप जब जाएंगे तो इस तरह के जो भी क्वेश्चन बनेंगे उसमें ये हो सकता है कि महाराष्ट्र के सुकरात की जगह ये पूछ लिया जाए आपसे कि पश्चिम भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है, तब भी दोस्तों आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों उसके बाद में हम देखते हैं वेद समाज के बारे में। वेद समाज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों वेद समाज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। तो यहाँ पर है दोस्तों, केशव चंद्र सेन की मद्रास यात्रा से प्रभावित होकर के श्री द्रालु नायडू ने 1871 में मद्रास में वेद समाज की स्थापना की। अब दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। मद्रास के अंदर दोस्तों ये है वो वेद समाज की स्थापना करते हैं और इससे संबंधित भी दोस्तों क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है कि वेद समाज के संस्थापक कौन थे, तब भी दोस्तों आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं आर्य समाज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 10 अप्रैल 1875 में हुई थी और बम्बई के अंदर दोस्तों माणिका चंद्र की वाटिका में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। अब क्वेश्चन में दोस्तों इस तरह से भी बन सकता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी स्थापना की थी? ये दोस्तों आपका आर्य समाज है जिसकी स्थापना इन्होंने की थी। 1877 में आर्य समाज का मुख्यालय लाहौर में बनाया गया। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से भी बन सकता है कि इसका मुख्यालय कहाँ था आर्य समाज का, तो ये था दोस्तों लाहौर के अंदर। दयानंद सरस्वती का जन्म 1824 में गुजरात के कठियावाड़ा में हुआ था और इनका बचपन का जो नाम है दोस्तों मूल शंकर था। यानी दोस्तों अगर पूछा जाए कि इनका मूल नाम क्या था तो मूल नाम था दोस्तों मूल शंकर। उसके बाद में दोस्तों इसके प्रथम गुरु दांडी स्वामी पूर्णानंद थे। ये दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं, इनके जो गुरुजी थे वो थे पूर्णानंद और उनसे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है जिन्होंने मूल शंकर का नाम दयाशंकर रखा। यानी दोस्तों ये जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे उनका मूल नाम क्या था? मूल शंकर था। और इस नाम को बदल कर दयानंद किसने रखा था? इनके जो गुरुजी थे उन्होंने इनका नाम बदला था। वे दोस्तों 1874 में मथुरा में विरजानंद स्वामी से मिले थे। अब विरजानंद जो स्वामी है दोस्तों इनसे मुलाकात कब हुई थी? 1874 में। और ये कहाँ हुई थी दोस्तों? मथुरा में हुई थी। अब दोस्तों आर्य समाज से संबंधित और क्वेश्चन किस किस टाइप से पूछे जा सकते हैं उनके बारे में यहाँ पर देख लेते हैं कि दयानंद ने 1874 में हिंदी भाषा में सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी। अब क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाएगा कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी, तब आपका राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों दयानंद सरस्वती। कब की थी? 1874 के अंदर। तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि जिसे आर्य समाज की बाइबल भी कहा जाता है। अब दोस्तों ये आर्य समाज की बाइबल कहा जाता है, इसका मतलब ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इन्होंने वेदों की ओर लौटो और भारत भारतवासियों के लिए जैसे महत्वपूर्ण नारे दिए थे। अब दोस्तों क्वेश्चन में कभी-कभी पूछा जाता है कि वेदों की ओर लौटो किसने नारा दिया था, आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होना चाहिए। साथ ही दोस्तों अगर ऐसा पूछ लिया जाए कि भारत भारतवासियों के लिए ये नारा किसने दिया था, तब भी दोस्तों आपका राइट आंसर यही होना चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि उन्हें भारत का मार्टिन लूथर भी कहा जाता था। अब दोस्तों मार्टिन लूथर, भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता था? ये दोस्तों आपका दयानंद सरस्वती को कहा जाता था। इन्होंने ही दोस्तों सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। यानी दोस्तों स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने कहा था, किया था? ये दयानंद सरस्वती ने किया था। अब दोस्तों इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आर्य समाज के अंतर्गत पाश्चात्य शिक्षा के विरोधियों ने क्या किया दोस्तों, स्वामी जो श्रद्धानंदन है और उसके बाद में अपन देखेंगे यहाँ पर लेखराम और मुंशी राम है दोस्तों, इनके नेतृत्व में 1902 में कांगड़ी के पास गुरुकुल की स्थापना की। ये दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कांगड़ी के पास में क्या किया दोस्तों, इन्होंने एक गुरुकुल की स्थापना की थी। और आपको पता होना चाहिए दोस्तों उस समय शिक्षा है वो गुरुकुल में भी दी जाती थी। पाश्चात्य शिक्षा के समर्थकों ने हंसराज और लाला लाजपत राय के नेतृत्व में लाहौर के अंदर दोस्तों अठारह सौ नवासी के अंदर दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना की दोस्तों। और इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना कहाँ की गई थी? ये दोस्तों लाहौर में की गई थी। और कब की गई थी दोस्तों, इसका राइट आंसर आपका अठारह सौ नवासी होगा। और किन के द्वारा की गई थी ये भी दोस्तों आपका क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर दयानंद सरस्वती की मृत्यु 30 अक्टूबर अठारह सौ तिरासी को हुई थी। कहाँ हुई थी? अजमेर के अंदर हुई थी। तो इससे संबंधित भी दोस्तों आप ये जितने भी टॉपिक कवर किए जा रहे हैं उनको दोस्तों उनका जो की वर्ड होता है या फिर जो जो की पॉइंट है मेन, जैसे किसकी स्थापना, तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ आप ये लिख सकते हैं ये समाज, उसके बाद में उसके संस्थापक का नाम, उसके बाद में डेट वगैरह आप लिख सकते हैं, ताकि एग्जाम के दौरान दोस्तों आपका कीमती समय है उसको मद्देनज़र रखते हुए आप उसका सदुपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों नोट्स जो होते हैं उसमें आपको पता है कि नोट्स कैसे बनाने हैं, तो वो दोस्तों आपके रिवीजन के तौर पर काम आएंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं यंग बंगाल आंदोलन के बारे में। ये दोस्तों यंग बंगाल आंदोलन है, इससे संबंधित भी क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर है दोस्तों पाश्चात्य विचारधारा के समर्थक हेनरी विलियम ये दोस्तों आप यहाँ पर जो देख रहे हो हेनरी विवियन है, जो कि दोस्तों इनका पूरा नाम है हेनरी विवियन डिरोजियो। इन्होंने क्या किया दोस्तों 1826 में इस संगठन की स्थापना की थी, जिसका नाम क्या था, यंग बंगला आंदोलन। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि डिरोजियो को आधुनिक भारत का राष्ट्रवादी कवि माना जाता है। या फिर दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जा सकता है कि आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्र कवि किसे कहा जाता है, तब भी दोस्तों आपका राइट आंसर यही होगा, गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों हम देख लेते हैं यहाँ पर रामकृष्ण मिशन मिशन के बारे में, और इससे संबंधित भी दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं रामकृष्ण के बचपन का नाम क्या था। ये था दोस्तों गदाधर चट्टोपाध्याय था। और उसके बाद में दोस्तों और वे कलकत्ता में दक्षिणेश्वर काली मंदिर के पुजारी थे। अब दोस्तों ये जो पुजारी है वो कौन से मंदिर के थे, ये दोस्तों आप मंदिर देख रहे हैं, ये है दक्षिणेश्वर काली मंदिर, इसमें पुजारी थे। इन्होंने रामकृष्ण मिशन मिशन की स्थापना की थी। उसके बाद में दोस्तों स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण के परम, जो रामकृष्ण परमहंस थे दोस्तों, इनके शिष्य थे। इनका जन्म अठारह में कलकत्ता में हुआ था और इनका मूल नाम क्या था दोस्तों, नरेंद्र नाथ दत्त था। अब कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि नरेंद्र दत्त नाम किसका था, या फिर ऐसे भी पूछ सकते हैं कि स्वामी विवेकानंद का जो मूल नाम था वो क्या था। तब दोस्तों आपका क्वेश्चन है वो इसका आंसर होगा नरेंद्र नाथ दत्त। ये भी दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर विवेकानंद ने अठारह के अंदर कलकत्ता में बेलूर नामक स्थान पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाएगा कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी, तब दोस्तों आपका राइट आंसर होना चाहिए स्वामी विवेकानंद ने की थी। कब की थी? अठारह के अंदर। कहाँ पर? ये दोस्तों बेलूर नामक एक स्थान है, कहाँ पर है? कलकत्ता के अंदर। तो इससे संबंधित भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और उसके बाद में दोस्तों इससे पूर्व ये कहाँ पे थे या फिर इससे पहले कहाँ पर था दोस्तों? वराहनगर में इसकी स्थापना थी और उससे संबंधित दोस्तों संपूर्ण जानकारी थी। अब दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं रामकृष्ण मिशन से संबंधित और महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर है दोस्तों कि विवेकानंद ने 11 सितंबर अठारह के अंदर अमेरिका में दोस्तों एक शहर है शिकागो, वहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, एक सम्मेलन हुआ था।
प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन, यानी दोस्तों अमेरिका के शिकागो के सेंट कोलंबस हॉल में आयोजित प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन में हिस्सा लिया था किन्होंने? स्वामी विवेकानंद ने। और सम्मेलन लेने से पहले दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि सम्मेलन में जाने से पहले उन्होंने महाराजा खेतड़ी के कौन थे महाराजा? ये दोस्तों आपके अजीत सिंह। अजीत सिंह के सुझाव पर इन्होंने अपना नाम नरेंद्र दास नाथ जो था उससे बदल कर क्या किया, स्वामी विवेकानंद रखा। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाएगा कि किसकी सलाह पर या फिर दोस्तों कौन से महाराजा थे जिन्होंने स्वामी विवेकानंद नाम रखा था नरेंद्र नाथ का। तो ये दोस्तों आपके महाराजा है खेतड़ी के और इनका नाम था दोस्तों अजीत सिंह। तो इससे संबंधित भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों इन्हें मिसेस हॉल नामक महिला के प्रयत्नों के कारण क्या होता है दोस्तों, इस सम्मेलन में प्रवेश मिल जाता है। और प्रवेश मिलने के बाद में दोस्तों आपको पता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण सम्मेलन था, प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन जो कहाँ हुआ था दोस्तों, शिकागो में हुआ था। और इससे संबंधित भी क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर है कि आयरिश महिला मार्गरेट नोबेल स्वामी विवेकानंद की शिष्य बनी थी, जिन्हें क्या किया जाता है दोस्तों, भारत में सिस्टर निवेदिता के नाम से जाना जाता है। इन्होंने स्वामी विवेकानंद को योद्धा संन्यासी कहा था। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाएगा कि स्वामी विवेकानंद को योद्धा संन्यासी किसने कहा था, तो इससे संबंधित भी दोस्तों आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होना चाहिए। और ये तभी संभव है दोस्तों जब आप बार बार रिवीजन करते रहेंगे, चाहे वो पीडीएफ के द्वारा हो, चाहे जो नोट्स बनाते हो उसके द्वारा हो, रिवीजन के दौरान ही दोस्तों ये सब कुछ संभव हो सकता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में, यानी दोस्तों थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर है दोस्तों न्यूयॉर्क के अंदर, न्यूयॉर्क के अंदर दोस्तों क्या किया जाता है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की जाती है। और ये स्थापना किसके द्वारा की जाती है, ये दोस्तों मैडम, ये दोस्तों यहाँ पर इनका छायाचित्र आप देख पा रहे हैं, इन्होंने इनकी स्थापना की थी और इनका नाम था दोस्तों मैडम ब्लावटस्की के द्वारा। और उसके साथ में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कर्नल ओलकाट ने भी दोस्तों अठारह में इसकी स्थापना की थी थियोसोफिकल सोसाइटी की। उसके बाद में दोस्तों थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय कार्यकाल या फिर दोस्तों ये जो अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय है वो कहाँ पर है दोस्तों, अठारह सौ बयासी के अंदर दोस्तों अडियार मद्रास में खोला गया था। यानी दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जा सकता है कि थियोसोफिकल सोसाइटी का जो अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय है वो कहाँ पर है दोस्तों? वो अडियार यानी मद्रास के अंदर खोला गया था। और कब खोला गया था दोस्तों? ये खोला गया था आपका अठारह बयासी के अंदर। उसके बाद में दोस्तों एनी बिसेंट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। ये दोस्तों आप छायाचित्र देख सकते हैं यहाँ पर एनी बिसेंट का। और एनी बिसेंट ने अठारह में बनारस के अंदर दोस्तों सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाएगा आपसे कि श्री, ये जो श्रीमती है एनी बिसेंट, इन्होंने किसकी स्थापना की थी? ये दोस्तों बनारस के अंदर सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी, जो आगे चलकर 1916 के अंदर मदन मोहन मालवीय के प्रयास, यानी दोस्तों ये जो मदन मोहन मालवीय है, इन्होंने एक प्रयास किया था, जिसके कारण क्या हुआ, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बन गया था ये सेंट्रल हिंदू कॉलेज। तो ये दोस्तों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं अलीगढ़ आंदोलन के बारे में। ये दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर है दोस्तों सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ आंदोलन का नेतृत्व किया था। इन्होंने पीरी मुरादी प्रथा को ख़त्म करने की वकालत की थी और उसके बाद में दोस्तों सैयद अहमद खान ने तहजीब उल अखलाक नामक पत्रिका द्वारा अपने विचारों का प्रसार किया था और वे दोस्तों पाश्चात्य जो शिक्षा थी उसके समर्थक थे और अहमद खान ने अठारह में कलकत्ता में साइंटिफिक सोसाइटी और 1875 में Aligarh Muslim Anglo Oriental College की स्थापना की थी और जो कि दोस्तों 1920 के अंदर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। अब दोस्तों क्वेश्चन आपसे इस तरह से पूछा जाएगा कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तब दोस्तों आपका राइट आंसर होना चाहिए 1920। और किसने की थी ये भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन है वो किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे देवबंद आंदोलन के बारे में। ये दोस्तों देवबंद आंदोलन कहाँ हुआ था, किसके द्वारा किया गया था, इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर है दोस्तों देवबंद आंदोलन की स्थापना ये दोस्तों मोहम्मद कासिम, जिसका नाम है दोस्तों पूरा ननोतवी एवं रशीद अहमद गंगोही ने की थी। और ये दोस्तों 1866 के अंदर उत्तर प्रदेश का एक जिला है दोस्तों सहारनपुर, वहाँ पर एक स्थान है जिसका नाम है देवबंद, वहाँ पर दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी। और उसके बाद में दोस्तों इस आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? अब दोस्तों उद्देश्य से, से संबंधित भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर है कुरान एवं हदीस की शिक्षाओं का मुसलमानों में प्रसार करते हुए विदेशी शासकों के विरुद्ध बगावत जारी रखना, ये दोस्तों इसे इसका प्रमुख उद्देश्य था, ये जो आंदोलन है इसका। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं अहमदिया आंदोलन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इसकी स्थापना दोस्तों अठारह सौ नवासी के अंदर मिर्जा गुलाम अहमद ने की थी। इस आंदोलन की शुरुआत गुरदासपुर जिले के कादियाना नामक स्थान से हुई थी, इसलिए दोस्तों इसे क्या है, कादियाना आंदोलन के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको पता है कि जितने भी आंदोलन होते हैं वो या तो फिर जो आंदोलन करता होता है उसके नाम पर हो जाता है, या फिर दोस्तों जो स्थान जहाँ से वो आंदोलन प्रारंभ हुआ था उसके नाम से उसको जाना जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये था अहमदिया आंदोलन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ में शेयर कर दीजिए और साथ ही दोस्तों जो भी आपने नोट्स बनाए उनको रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।